तो मैं आज के वीडियो में एक्स्टेन करने वाली हूँ Love in the Air के एपिसोड 13 के पार्ट 2 को और मैं बहुत जादा अपसेट हूँ क्योंकि ये सीरीज पुरी तरह से खतम हो गया पर एक बात के खुशी है कि इस सीरीज का एक स्पेशल एपिसोड भी आने वाला है ताकि आप लोग को स्टोरी अच्छे से समझ जाए और जो लोग मेरे इस चानल पे न्यू है वो लोग प्लीज मेरे इस चानल को सब्स्राइब कर लीजे ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आप लोगों से मिसना हो और अब बिना देर के आज के वीडियो को शुरू करते है पाट्टू की शुरुवात वहीं से होती है जब रेन स्काई को प्रपाई के बिल्डिंग के बाहर तक छोड़ने आया था वो उसे छोड़कर चला जाता है और स्काई की हालत बहुत जादा खराब होती है वो बिल्डिंग के बाहर खड़ा कुद को समाल रहा होता है और खुद से क्याता है कि कोई बात नहीं वो आज प्रपाई को सब कुछ बता देगा और प्रपाई जरूर स्काई को समझेगा ऐसे ही हिम्मत करके वो प्रपाई के अपार्टमेंट के अंदर जाता है जहां गन पहले से ही पैटा होता है और वो स्काई से क्याता है कि वो लोग अगें तुबारा मिल गए वो भी इतनी जल्दी साथी गन के साथ उसके कही सारे फ्रंस भी होती है और वो लोग स्काई से क्याती है यह वो आज रात यहां बहुत एंजोई करेंगी स्काई उन सब को दिख कर गबरा जाता है और वो गेट खोलने लगता है पर तभी गन के फ्रंस मिलकर स्काई को पकड़ लेती है स्काई चिलाने लगता है कि वो लोग उसे जाने दी गन बैठा हस रहा होता है और उसके दोस्त मिलकर स्काई को जबरदस्ती रूम के अंदर ले जाती है स्काई उनसे अपने आपको छुडाने की कोशिश कर रहा होता है तो वो लोग उसके पेट में एक पंच मारती है और गन आकर स्काई को थपर मारता है और उसके कईब आकर क्याता है कि स्काई कब से इतना जादा पावफुल हो गया गन का फ्रेंट गन से क्याता है कि वो अब भी इतना हाटलिस है उन्हें तो लगा था कि वो अब अपने एक्स पॉर्फरन के साथ जेंटल होगा गन कहता है कि स्काई उसका एक्स पॉर्फरन नहीं है वो बस उसका खिलाना है जिसे गन ने फिक दिया था ये कहकर वो हसने लगता है उसका फ्रेंट क्याता है कि स्काई तो बहुत साधा पावफुल हो रहा है वो लोग गन की हल्प नहीं करती पर उन्हें जानना था कि प्रपाई नी आखिर स्काई में ऐसा क्या दिखा और इस चीज़ को देखकर वो लोग भी चौंक गई कि प्रपाई नी स्काई को गन को वापस कर दिया ये सुनकर स्काई बिल्कुल चौंक जाता है गन स्काई से क्याता है कि क्या वो चौंक गया उसने स्काई को सब कुछ अच्छे से सिखाया था पर लगता है कि स्काई सब कुछ भूल गया क्योंकि उसके प्यारे प्रपाई ने उसे वापस गन को दे दिया है स्काई ये सुनकर बहुत रोने लगता है वो कहता है कि उसे गन की बातों पे भरोसा नहीं है गन जूट कह रहा है गन कहता है तब उसे क्या लगता है कि वो लोग प्रपाई के अपार्टमेंट के अंदर ऐसे कैसे गुज गई क्योंकि उसके प्यारे बॉइफरेंट प्रपाई नहीं उन्हें अपने रूम की चाबी दी है स्काई ये सुनकर चलाने लगता है कि गन जूट बोल रहा है और प्रपाई ऐसा कभी भी नहीं कर सकता गन कहता है कि स्काई को उसकी बातों पे भरोसा नहीं करना होगा और वैसे वे इतने सालों में स्काई ने कुछ भी नहीं सीखा ये कहकर वो हसने लगता है वो कहता है कि उसने प्रपाई को बताया कि वो स्काई का एक्स बॉइफ्रेंड है और उसने प्रपाई को वो सारी फोटो दिखाई जहां वो सारे लोग स्काई के साथ इंटिमेट हो रहे थे और प्रपाई ने वो सारे फोटो को देखकर कहा कि वो स्काई जैसे गंदे लड़के को वापस ले जाए स्काई बहुत रोने लगता है और वो पूरा तूट चुका होता है गंद स्काई के करीब आने लगता है वहीं हमें रेस वाले जगा का सीन दिखाया जाता है जहां प्रपाई आकर पाई उसे पूचता है कि स्काई कहा है पाई उसे क्याता है कि रेन उसे वापस ले गया प्रपाई क्याता है कि रेन उसे कब ले गया पाई क्याता है कि रेन ने उसे बताया कि स्काई के तब्यर थीक नहीं है तो वो स्काई को अपने साथ वापस ले जा रहा है शायद आज उनके एक्जाम्स कतम हुए है तबे वो ठका हुआ होगा प्रपाई क्याता है कि ये तो दुख्की बात है कि स्काई ने देखा ही नहीं कि प्रपाई आज कितना कूल था पर अब वो अपने हनी के पास जा रहा है क्योंकि वो प्रपाई को मिस कर रहा होगा ये क्याकर वो वहाँ से जाने लगता है तबे रेन आकर प्रपाई से कहता है कि स्काई के तब्यत कराब है तो प्रपाई उसका ख्याल रखे प्रपाई क्याता है ये सबब प्रपाई के जम्मेदारी है ये क्याकर वो वहां से जाने लगता है तबी वो सोचता है कि अगर रेन स्काई को उसके बिल्डिंग तक छोड़ने गया था तो वो इतनी जल्दी उसे छोड़ कर वापस कैसे आ गया वो रेन से पूचता है कि उसन प्रपाई क्याता है कि वो पूरा टाइम रेस पर था, वो ये सब कैसे कह सकता है, रेन क्याता है और उसे एक गार्ट में यही बात कहा था, ये सुनकर प्रपाई खबरा जाता है और वो दौर कर वहां से भागने लगता है, पायो और रेन भी उसके पीछे जाती है, जहां वो लगके गेट खोलती है और प्रपाई गुसे में अंदर आता है वो लोग प्रपाई को रोकने लगती है पर प्रपाई उन्हें मारता है और वो जबरदस्ती बेडरूंग के अंदर जाता है जहां वो स्काई के साथ गन को देखता है गन वहां प्रपाई को देख कर पूरा घबरा जाता है पर वो कहता है कि स्काई नहीं ये सब शुरू किया और गन उस पे जबरदस्ती नहीं कर रहा गन का फ्रन आकर कहता है कि गन सच कह रहा है वो लोग यहां एक लगी को लेकर आए थी पर यहां पे स्काई आग गया और स्काई और गन पहले कपल थी वो ग उनका एक्स बॉइफ्रेंड है उस लड़की को यहां देखकर स्काई ने उसे डरा कर भगा दिया और वो गन को यहां बेडरुम पे ले आया बाके साई चीजी तो प्रपाई देखी सकता है रीना कर क्याता है कि इस सब वो लोग जुट कह रहे हैं स्काई उस तरह का लड़का नहीं है प्रपाई गन को स्काई के पास से हटाता है और वो स्काई के करीबा कर क्याता है कि स्काई उठकर प्रपाई से बात करें स्काई की हालित बहुत ज़्यादा खराब होती है वो होश में नहीं होता प्रपाई उसे चिला कर क्याता है कि वो प्रपाई से बात करें तो प्रपाई के लिए सब कुछ करेगा वो रोते हुए क्याता है कि क्या वो सिर्फ प्रपाई के साथ नहीं रह सकता प्रपाई सारी बाते अच्छे से समझ जाता है कि एक्जैकले क्या हुआ वो स्काई को अच्छे से ब्लैंकेट उड़ाता है और प्यार से उसके सर पे हाथ फिरने लगता है वो स्काई से क्याता है कि बिल्कुल वो बस प्रपाई के साथ रह सकता है उसे किसी और के साथ नहीं रहना होगा और कोई बात नहीं प्रपाई स्काई के माते पे किस करता है वो रेन से क्याता है कि वो स्काई का ख्याल रखे ये क्याकर वो रूम के बाहर चाता है और रेन स्काई से बाते करने लगता है पर स्काई उसे जवाब नहीं देता वहीं रूम के बाहर गन अपने फ्रंट के साथ जल्दी जल्दी में भाग रहा होता है प्रपाई आकर उसे एक पंच मारता है और कहता है कि उसने प्रपाई के बॉइफरिन को तकलिव पहुँचाया गन कहता है कि नहीं स्काई नहीं उसे सिड्यूस किया था उसका फ्रंट आकर प्रपाई को रूक रहा होता है प्रपाई उसे हटा देता है और गन ने अपने आइब्रो में बाली पहनी होती है जिसे प्रपाई कीच लेता है और वो उसे गुसे में पागलो जैसे पंच मारने लगता है वो उसे बहुत मारता है पायो आकर उसे रोकता है कि ऐसे वो गन को जान से मार देगा और प्रपाई ने गन की हालत पूरी खराब कर दी होती है वो गन जो थोड़े देर पहले स्काई के साथ जबरदस्ती कर रहा था उसे मार पीट रहा था क्योंकि ऐसे लोग सिर्फ कमजोरों के उपर ही अटाक कर सकते हैं उनके साथ ही जबरदस्ती कर सकते हैं और उने ही मार पीट सकते हैं और प्रपाई के सामने उसके जरा से भी नहीं चली प्रपाई के सामने वो भीगी बिल्ली बन गया प्रपाई उसे उस हालत में छोड़कर अपने रूम के अंदर जाता है जहां रेन स्काई को वाजे लगा रहा होता है पर स्काई उसे कुछ भी जवाब नहीं देता प्रपाई आखकर स्काई को प्यार से पुकारने लगता है कि स्काई प्रपाई के तरफ देखे और पायू रेन को अपने साथ लेकर चला जाता है स्काई प्रपाय की तरफ देखता है प्रपाय क्याता है कि स्काई रोई अगर उसे रोना है प्रपाय उसके पास है वो उसके आसू पोचेगा ये कहकर प्रपाय खुद रोने लगता है वो रोते हुए क्याता है के स्काई अपने अंदर कुछ भी ना रखे वो अपने आसों को बाहर निकाले प्रपाई यहीं उसके पास है वो स्काई से भीक मांग रहा है के स्काई रोए स्काई प्रपाई को उसका खयाल रखने दे स्काई प्रपाई से क्याता है कि प्रपाई क्यों रो रहा है प्रपाई क्याता है क्योंकि स्काई नहीं रो रहा अगर स्काई नहीं रो सकता तो प्रपाई उसके लिए रोएगा अगर स्काई ये सब सहरा है तो प्रपाई भी उसके साथ ये सब सहेगा अगर स्काई तकलीफ में है तो प्रपाई भी उसके साथ तकलीफ में रहेगा स्काई उसे क्याता है कि उसके रोनी से कुछ भी नहीं बदलेगा प्रपाई क्याता है कि बदलेगा और वो प्रपाई पे बरुसा करे क्योंकि प्रपाई उसके साथ है वो उसे वादा करता है कि वो इन सब चीजों से स्काई को वापस गुजरने नहीं देगा वो स्काई को कभी किसी को नहीं देगा और वो स्काई को I love you बोलता है ये सुनकर स्काई रोते हुए उसे हक कर लेता है वो कहता है कि प्रपाई उसे कभी भी ना छोड़े, वो उसे किसी को भी ना दे, और प्रपाई स्काई को बहुत प्यार करे, प्रपाई कहता है कि बिल्कुल वो कभी स्काई को किसी को भी नहीं देगा, क्योंकि वो स्काई से बहुत प्यार करता है, ये कहकर वो स्काई को जोर से हक करता है और वो दोनों बहुत रोने लगती है आगे वो स्काई को अपने घर पे ले जाता है वहीं उसकी सिस्टर उन्हें देखती है और उन्हें हाई बोलने लगती है पर प्रपाई इशारे से उसे चुप रहने को बोलता है और वो स्काई को अपने रूम पे ले जाता ह वो स्काई को प्यार से अपने बेट पे बिठाता है और क्याता है कि वो उसके लिए कपड़े लाने जा रहा है पर स्काई उसका हाथ पकल लेता है और उसे जाने नहीं देता वो बहुत खबराया सा होता है तो प्रपाई उसे समालने लगता है स्काई प्रपाई से क्या था है कि क्या प्रपाई स्काई से नहीं पूछेगा कि आखिर क्या हुआ था प्रपाई उसे क्या था है कि जब वो रेडी हो तब वो प्रपाई को सब कुछ बता सकता है सकाई उसे कहता है कि तब आज ही वो दिन है उसे डर है कि अगर आज उसने प्रपाई को सब कुछ नहीं बताया तो वो इस बारी में कभी भी बात नहीं कर पाई का गन सकाई का एक्सपर्फरेंड है वो गन से तब मिला था जब वो नया-नया बैंकोक में आया था था कि ऐसा बस sky के गलती है sky के friends भी उसे कहते थे कि वो gun से break up कर ले पर sky नि किसी की भी बात नहीं सुनी उसे लगता था कि gun भी sky से प्यार करता है वो sky को बेट पे बान देता उसे बीना कपड़ों के मारता पिटता ऐसे ही उसनी स्काई को अपने दोस्तों को भी दे दिया और उन लोगों ने साथ मिलकर स्काई के साथ बहुत बुरा किया उसके साथ सबरदस्ती किया उसके हाथ और सर को पकर रखा उसके साथ उन लोगों ने ऐसा बहेव किया जैसे कि स्काई इनसान ही ना हो वो गन से भीक मांगता रहा कि गन उसके हल्प करे वो तब तक उसके आगे रोया जब तक उसके आवाज पूरे खराब हो गई पर गन ने स्काई के हल्प नहीं की उसे स्काई पे जरा भी तरस नहीं आया प्रपाई बैठा प्यार से उसकी सारी बातों को सुन रहा होता है और रूती हुए क्याता है कि वो कितना बुरा था वो ये सब स्काई के साथ कैसे कर सकता था स्काई क्याता है कि वो पूरा बर्बाद हो गया था वो खुद को बिल्कुल बेकार समझने लगा था वो जब घर वापस गया तो बिलकुल एक टूटे हुए डॉल जैसा था वो किसे से भी बात नहीं करता था और कुछ भी नहीं सुनता था उसके डैट बहुत जादा डर गए थे उसे इस हालत में देख कर स्काई स्माइल करके कहता है कि क्या वो प्रपाई से सच में प्यार कर सकता है क्या वो सच में कर सकता है प्रपाई उसे रोते हुए कहता है कि हाँ वो कर सकता है स्काई कहता है कि प्रपाई क्यों रो रहा है ये कह कर वो प्रपाई के आसू पोचने लगता है प्रपाई स्काई से माफी मांगता है कि वो स्काई से पहले नहीं मिला उसे स्काई से उस टाइम पे मिलना चाहिए था वो स्काई को कभी भी तकलीफ नहीं देता उसे कभी भी नहीं रुलाता और ना ही स्काई के साथ ये साही चीजे होती स्काई स्माइल करके उसे हग करता है और क्याता है पर आखिरकार वो लोग मिले प्रपाई क्याता है कि उसका ये क्वेशन नहीं है कि क्या स्काई उसे प्यार कर सकता है वो स्काई के सर पे हाथ फिरते हुए क्याता है कि वो चाता है कि स्काई सिर्फ प्रपाई से प्यार करे वो कभी स्काई को किसी से प्यार करने नहीं देगा वो स्काई को कभी तकलीफ में जीने नहीं देगा स्काई स्माइल करके क्याता है कि स्काई को कभी कोई तकलीफ नहीं होगी जब तक प्रपाई उसके साथ है तो प्रपाई अब रोना बन करे ये कहकर वो उसके आसू पूँचता है प्रपाई क्याता है तब स्काई भी ना रोई स्काई क्याता है कि किसने कहा कि स्काई रो रहा है और ये तो खुशी के आसू है प्रपाई क्याता है कि वो भे खुश है क्योंकि स्काई उसके बहों में है वो स्काई से कोई भी वादा नहीं करेगा बल्कि वो करके दिखाएगा वो स्काई को इतना खुश रखेगा कि दुसरे लोग उसे देखकर जल जाएंगे स्काई स्माइल करके क्याता है कि वो अल्रेडी बहुत खुश है और अगर वो इससे जादा खुश हो गया तो वो डरने लगेगा प्रपाई स्माइल करके क्याता है तब वो उसे इतना ज़ादा कुश कर देगा कि वो डरना भी भूल जाएगा उसकी बात सुनकर स्काई स्माइल करने लगता है और प्रपाई स्काई के माते पे किस करता है और क्याता है कि वो स्काई को हमेशा ऐसे ही स्माइल करवाईगा स्काई क्याता है कि वो भी ये क्याकर वो अपना सर प्रपाई के सर से लगाता है और वो लोग एक दूसरे को हग करती हैं आगे हमें morning का scene दिखाया जाता है जहां प्रपाई बालकनी पे कड़ा होता है और स्काई के नीन खुलती है और स्काई नीन से जागता है वो प्रपाई के पास जाकर उसे अवास लगाता है प्रपाई क्याता है कि वो बेट से बाहर क्यों आया वो और जादा दिर तक सो सकता है क्या वो डर गया था कि प्रपाई गाया भोग गया ये क्या कर वो अपना हाथ स्काई के तरफ बढ़ाता है और क्याता है कि स्काई उसके पास आई और स्काई स्माइल करके प्रपाई को हग करता है प्रपाई उसे क्याता है कि वो कभी भी कहीं भी नहीं जाएगा स्काई प्रपाई से क्याता है कि क्या उसके फैमली को अजीब नहीं लगेगा वो अचानक से स्काई को यहां ले आया प्रपाई स्माइल करके क्याता है कि उसकी मॉम तो स्काई से मिलने के लिए बहुत एक्साइट है कि आखिर स्काई कौन है जिसने उनके बेटे को ऐसा बना दिया ये कहते हुए वो स्काई के सर पे हाथ फेरता है स्काई स्माइल करके क्याता है कि थैंक्यू स्काई को उस बुरी दुनिया से निकालने के लिए थैंक्यू कि उसने स्काई को उस गंदे सपने से जगाया प्रपाई स्काई के माते पे किस करता है और कहता है कि उसका लवर होने के नाते ये तो उसके ड्यूटी है वो उसके माते पे हाथ वेरती हुए कहता है और उसे थैंक्यू बोलता है कि उसने प्रपाई को सब कुछ बताया और प्रपाई ने चाय को उस गंदे लड़की को समालने को कहा है तो अब वो लोग उसे कभी दुबारा देख नहीं पाएंगे स्काई क्याता है पर किस चीज के बतले वो लोग प्रपाई के हल्प कर रहे हैं प्रपाई क्याता है कि प्रपाई को होने वाले हर रेस पे कंपीट करना होगा और स्काई तो जानता है कि प्रपाई में कितना टालेंट है और रेस में वैसे भी उसे कोई नहीं हरा सकता प्रपाई उसे क्याता है कि स्काई के बुरे दिनों में उसके पास उसके डैट थी और उसका वो फिवरेट आक्टर जिसका उसने इंटर्व्यू सुना था स्काई स्माइल करके क्याता है कि हाँ उसने अपने फेवरिट अक्टर का एंटरव्यू सुना था कि उसने बिजनेस के लिए घर छोड़ा था और मुवी में वापस जाने से पहले उसके लव लाइफ में भी प्रॉबलम हुई थी बिल्कुल स्काई के तरह पर वो अपनी लाइफ में वापस कया स्काई को उसकी बाते याद है कि उससे प्यार करने वाले लोग कितने सैड होंगे अगर वो अपने आप से ही प्यार नहीं करेगा अगर एक इनसान नी उसके लाइफ खराब कर दी तो वो अपने फैमिली का सामना कैसे करेगा और जब स्काई ने अपने डैट के आँखों में आसू देखे थी तब उसने अपने आप से ये पूचा था कि स्काई के लिए कौन इंपोर्टेंट है तो वो अपने डैट के लिए अगें स्ट्रॉंग बनना चाता था वो अपने डैट को खुद पे प्राउट करवाना चाता था बजाय उस इनसान के लिए पागल होने के जिसे उसके कोई भी परवा नहीं थी प्रपाई स्काई का हाथ पकरता है और क्याता है कि भले ही वो उस वक्त स्काई के साथ नहीं था पर अब से वो हमेशा उसके साथ रहेगा वो उसके माधे पे हाथ फेरता है और क्याता है कि वो हमेशा स्काई को सपोर्ट करेगा उसे कुश करेगा उसका खयाल रखेगा उसके वैल्यू करेगा और प्रपाई को अग करता है और वो लोग एक दूसरे को किस करने लगती हैं और स्माइल करकी एक दूसरे के तरफ देखने लगती हैं वो लोग बहुत कुश होती हैं और खड़े होकर बाहर के तरफ देखने लगती हैं अब दिखाया जाता है कि एक महिना बीद गया होता है जहां प्रपाई बैठा काम कर रहा होता है। स्काई उसके पास कॉफी लेकर आता है। और क्याता है कि उसके मॉम ने उसे कॉफी देने को कहा। प्रपाई उसे इशारा करता है कि वो आकर उसके गोद में बैठी। और स्काई उसके गोद पे बैठता है। और प्रपाई स्काई के कंदे पे खुश होकर किस करने लगता है और कहता है कि ये कितना रिफ्रेशिंग है स्काई स्माइल करने लगता है और प्रपाई स्काई से चिपका हुआ होता है तभी स्काई का ध्यान प्रपाई के फैमली फोटो पे जाता है वो क्याता है कि क्या ये उसकी पूरी family है प्रपाई क्या था है कि हाँ, ये उसके family member है और Sky सबसे तो मिल चुका है, सिर्फ वो उसके uncle से नहीं मिला तबी Sky देखता है कि प्रपाई का uncle उसका वही favorite actor होता है जिसकी बातों ने उसे inspire किया था वो उससे क्याता है कि इनी का इंटरव्यू तो उसने अपने बुरे टाइम पे देखा था तो अब स्काई को उसके अंकल से मिलना है क्या वो स्काई को अपने अंकल के पास ले जाएका वो प्रपाई को रिक्वेस्ट करने लगता है पर प्रपाई स्काई के आँखों को बन कर देता है और क्याता है कि वो उसके अंकल के तरफ ना देखी स्काई क्याता है पर उसे देखना है प्रपाई क्याता है कि वो जलिस है भले ही वो प्रपाई का अंकल क्यों ना हो और स्काई बस अपने पास बैठे इस फ्लैक चायन के तरफ जिंदगे पर देखे ये क्या कर वो अपना मूफ उलाने लगता है स्काई क्याता है कि क्या वो जेलिस है प्रपाई क्याता है कि हाँ बिलकुल वो ये बात तो अपने सर पे भी लिखने वाला था स्काई स्माइल करके क्याता है कि क्या प्रपाई एक बात जानता है प्रपाई मूफ उलाकर क्याता है कि वो कुछ भी नहीं जानता स्काई क्याता है कि स्काई अपने पूरे जिंदगी बस प्रपाई की तरफ देख सकता है ये सुनकर प्रपाई कुश हो जाता है और वो स्माइल करने लगता है स्काई उसके गालों को प्यार से किषता है और कहता है क्योंकि वो प्रपाई से प्यार करता है ये कहकर वो अपना सर प्रपाई के सर से लगाता है और वो लोग एक दूसरे को किस करने लगती है पर स्काई किस करते हुए रुख जाता है प्रपाई किस करने के लिए उसके करीब आने लगता है पर स्काई उसे आगे किस करने नहीं देता और स्माइल करके क्याता है कि वो प्रपाई की सिस्टर से बात करने जा रहा है प्रपाई स्माइल करके क्याता है कि आज रात अगर उसने स्काई को भी हुशना कर दिया तो उसका नाम प्रपाई नहीं ये क्याकर वो स्माइल करता है और सामने रखे उनकी साथ वाले फोटो की तरफ देखता है और हैपी एंडिंग के साथ ये एपिसोड यहीं पे कतम होता है तो फ्रेंड्स ये थी लव इन दा एर की पूरी कहानी और मैं काफी ज़ादा सैड हूँ क्योंकि एक खुबसूरत सिरीज इतनी जल्दी कतम हो गया मैं नहीं चाती थी कि एस सिरीज इतनी जल्दी कतम हो जाए और मुझसे दूर चला जाए मुझे नहीं पता कि इस इसका बहुत ही बेसबरी से इंतजार किया करती थी और मैं दोनों कपल्स को हमेशा याद रखोंगी मैं काफी जादा सैट हूँ पर साथ ही इनका स्पेशल एपिसोड आने वाला है जिसके लिए मैं एकसाइटेड हूँ और फ्रेंस आज के लिए बस इतना है और अब मैं मिलूँगी नेक्स वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखे बाई बाई